जय Hind friends, welcome to all of you my YouTube channel way to goal. Friends, आज है 10 जून व 10 जून से रिलेटेड Static Gk के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं पहले वीडियो में हम वे सारे डिस्कस करेंगे व पुनः आगे 10 जून से रिलेटेड करंट अफेयर के सभी क्वेश्चन डिस्कस किए जाएँगे। तो लेट्स बिगन। फ्रेंड्स, आज 10 जून से रिलेटेड Static Gk का पहला क्वेश्चन, भारत के सबसे उम्रदराज चिंपैंजी का नाम क्या है? तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको बता दूँ कि भारत के सबसे उम्रदराज चिंपैंजी का नाम रीटा है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ रीटा चिंपैंजी का जन्म 12 दिसंबर 1960 को हुआ था। फ्रेंड्स, भारत की सबसे उम्रदराज चिंपैंजी जिसका अब दिल्ली के चिड़ियाघर में उनसठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। फ्रेंड्स, रीटा चिंपैंजी का निधन होने के कारण Static Gk से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है कि भारत के सबसे उम्रदराज चिंपैंजी का नाम क्या है। तो आपको पता होना चाहिए कि रीटा चिंपैंजी आज तक भारत की सबसे उम्रदराज चिंपैंजी है जिसका हाल ही में दिल्ली के चिड़ियाघर में उनसठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से रिलेटेड आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, कितूर उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि भारत के कर्नाटक राज्य में कितूर उत्सव मनाया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। फ्रेंड्स, हाल ही में कितूर उत्सव बहुत ज्यादा खबरों में रहा। आपको बता दूँ कुछ दिनों पहले कर्नाटक राज्य के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने कितूर उत्सव का उद्घाटन किया है। फ्रेंड्स, इस उत्सव में सांस्कृतिक कार्यक्रम व व्यक्तिगत खेल भी शामिल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने इस उत्सव को उद्घाटित किया है। तो इस उद्घाटन होने के कारण यह उत्सव बहुत ज्यादा खबरों में रहा व खबरों में होने के कारण Static Gk से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है कि कितूर उत्सव कहां मनाया जाता है। तो आपको पता होना चाहिए कि कितूर उत्सव भारत के कर्नाटक राज्य में मनाया जाता है। फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर टू से रिलेटेड आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three, Tom Sole को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में गेंदबाजी से निलंबित किया गया है, वे किस देश के हैं? तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि स्कॉटलैंड के टॉम सोल को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में गेंदबाजी से निलंबित किया गया है। तो फ्रेंड्स, टॉम सोल स्कॉटलैंड के एक तेज गेंदबाज हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ 19 फरवरी को केनिया के खिलाफ स्कॉटलैंड के मैच के दौरान टॉम सोल ड्रग्स के मामले में पकड़े गए। वह इस मामले में पकड़े जाने के कारण टॉम सोल को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में गेंदबाजी से निलंबित किया गया है। तो फ्रेंड्स, आपको पता होना चाहिए कि टॉम सोल स्कॉटलैंड के तेज गेंदबाज है। फ्रेंड्स, ये स्कॉटलैंड के तेज गेंदबाज हैं, तो माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि स्कॉटलैंड से रिलेटेड क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं। फ्रेंड्स, ये है मैप में स्कॉटलैंड। फ्रेंड्स, स्कॉटलैंड की कैपिटल एडिनबर्ग, स्कॉटलैंड की करेंसी पाउंड स्टर्लिंग व स्कॉटलैंड के वर्तमान प्राइम मिनिस्टर निकोला स्टर्जन जी हैं। एक बार पुनः बताऊं तो स्कॉटलैंड की कैपिटल एडिनबर्ग, स्कॉटलैंड की करेंसी पाउंड स्टर्लिंग और स्कॉटलैंड के वर्तमान प्राइम मिनिस्टर निकोला स्टर्जन जी हैं। तो फ्रेंड्स, टॉम सोल के साथ साथ आपको स्कॉटलैंड से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, विश्व का सबसे ऊंचा स्थान है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको बता दूं कि दासुपू विश्व का सबसे ऊंचा स्थान है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, हाल ही में विश्व का सबसे ऊंचा स्थान दासुपू बहुत ज्यादा खबरों में रहा। आपको बता दूं, हाल ही में यहां वैज्ञानिकों ने एक आइस कोर जलवायु रिकॉर्ड प्राप्त किया है। फ्रेंड्स, दासुपू चौदह सबसे ऊंचे पहाड़ों में से एक शीश पंगमा में स्थित है। तो फ्रेंड्स, वैज्ञानिकों ने आइस कोर जलवायु रिकॉर्ड प्राप्त करने के कारण यह स्थान बहुत ज्यादा खबरों में रहा। वह खबरों में होने के कारण Static Gk से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है कि विश्व का सबसे ऊंचा स्थान है। तो आपको पता होना चाहिए कि दासुपू विश्व का सबसे ऊंचा स्थान है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर से रिलेटेड आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, बोत्सवाना की मुद्रा क्या है? तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको बता दूं कि बोत्सवाना की मुद्रा बोत्सवाना पुला है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, ये है मैप में बोत्सवाना। माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि बोत्सवाना से रिलेटेड क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं। फ्रेंड्स, बोत्सवाना की करेंसी तो बोत्सवाना पुला है। साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए कि बोत्सवाना की कैपिटल क्या है। तो आपको बता दूं कि गोबोरोन बोत्सवाना की कैपिटल है। तो फ्रेंड्स, बोत्सवाना की करेंसी के साथ साथ आपको बोत्सवाना की कैपिटल भी पता होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको आज 10 जून से रिलेटेड Static Gk के सभी क्वेश्चन समझ आए होंगे। अब बात करते हैं 10 जून से रिलेटेड current affairs की। तो फ्रेंड्स, current affairs शुरू करने से पहले मैं आपको डेली बोलता हूं कि मॉर्निंग में उठने के तुरंत बाद अपने लिए एक दिन का छोटा सा गोल फिक्स करें, जिससे कि आपका दिन फालतू के कामों में बर्बाद ना हो। वह रात को सोते वक्त सोने से पहले एक बार अपने दिन के रूटीन पर नजर डालें, वह एनालाइज करें कि जो नई ऊर्जा को लेकर आप सुबह जागे थे, वह दिन का टारगेट फिक्स किया था, क्या वो दिन का गोल आप पूरा कर पाए या नहीं। जब तक आप अपने एक दिन का गोल पूरा नहीं कर पाते तो जिंदगी का गोल कैसे अचीव कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं 10 जून से रिलेटेड current affairs की। तो लेट्स बिगन। फ्रेंड्स, आज 10 जून से रिलेटेड current affairs का पहला क्वेश्चन, भारत और जिस देश ने हाल ही में बिजली क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको बता दूँ, हाल ही में भारत ने डेनमार्क के साथ बिजली क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं। तो क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, यह हस्ताक्षर डेनमार्क के साथ किए गए हैं, तो माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि डेनमार्क से रिलेटेड क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, यह है मैप में डेनमार्क। फ्रेंड्स, डेनमार्क की कैपिटल कोपेनहेगन, डेनमार्क की करेंसी डेनिश क्रोन व डेनमार्क के वर्तमान प्राइम मिनिस्टर फॉग रामुसेन जी हैं। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट के साथ साथ आपको डेनमार्क से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, रोमानिया में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, हाल ही में राहुल श्रीवास्तव को रोमानिया में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स, आजकल विभिन्न कंट्रियों में भारत के नए नए राजदूत अपॉइंट किए जा रहे हैं। फ्रेंड्स, हाल ही में ब्रिटेन में गायत्री कुमार, न्यू गिनी में सुशील कुमार, कुवैत में सीवी जॉर्ज, फिनलैंड में रवीश कुमार व अब रोमानिया में राहुल श्रीवास्तव को भारत का अगला राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। तो फ्रेंड्स, रोमानिया के साथ साथ आपको इन देशों से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर टू से रिलेटेड आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। फ्रेंड्स, वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में A R I E S ने किसके साथ समझौता किया है? तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि हाल ही में A R I E S ने इसरो के साथ समझौता किया है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर है option number B. Friends, question को देखकर माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि A R I E S की फुल फॉर्म क्या है। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ A R I E S का meaning Aryabhatta research institute of observation science. एक बार पुनः बता दूँ, ए आर आई ई एस की full form Aryabhatta research institute of observation science. Friends, A R I E S ने इसरो के साथ समझौता किया है, तो माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि इसरो से रिलेटेड क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं। फ्रेंड्स, इसरो की full form Indian space research organisation. एक बार पुनः बता दूँ, इसरो की full form Indian space research organisation. Friends, ISRO की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनसत्तर। फ्रेंड्स, इसरो का हेडक्वार्टर बंगलुरु व इसरो के वर्तमान निदेशक के सिवन जी हैं। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थ्री के साथ साथ आपको A R I E S व इसरो से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में 2020 के लिए रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार मिला है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको बता दूँ, कवि एवं गीतकार जावेद अख्तर को हाल ही में 2020 के लिए रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार मिला है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। फ्रेंड्स, ये हैं जावेद अख्तर और ये एक प्रसिद्ध कवि के साथ साथ गीतकार भी हैं और इन्हें ही हाल ही में 2020 के लिए रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार मिला है। फ्रेंड्स, आपको बता दूँ, रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार का विज्ञान व शिक्षा के साथ साथ मनोरंजन की दुनिया में दिया जाता है। तो आपको पता होना चाहिए कि रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार विज्ञान, शिक्षा व मनोरंजन की दुनिया में दिया जाता है। फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर के साथ साथ आपको रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, दुनिया का पहला इंटरनेट नियंत्रित रोबोट विकसित किया है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको बता दूं, हाल ही में ठाणे महाराष्ट्र ने दुनिया का पहला इंटरनेट नियंत्रित रोबोट विकसित किया है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, आपको बता दूं, ठाणे महाराष्ट्र के स्टार्टअप पीएनटी के संस्थापक ने कोविड 19 रोगियों के अस्पतालों में जरूरत हेतु दुनिया का पहला इंटरनेट नियंत्रित रोबोट बनाया है। फ्रेंड्स, माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि इस रोबोट को क्या नाम दिया गया है। फ्रेंड्स, आपको बता दूं, इस रोबोट को कोरोबोट नामक नाम दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव के साथ साथ आपको इस रोबोट का नाम भी पता होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फाइव से रिलेटेड आपको इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, खाद्य सुरक्षा सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा? तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको बता दूं, हाल ही में भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण ने राष्ट्र भर में खाद्य सुरक्षा के मूल्यांकन हेतु राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक जारी किया है, जिसमें आपका गुजरात शीर्ष पर रहा है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। फ्रेंड्स, इस सूचकांक में द्वितीय स्थान पर तमिलनाडु व तीसरे स्थान पर महाराष्ट्र है। तो टॉप थ्री आपको पता होना चाहिए। फ्रेंड्स, इस सूचकांक में टॉप में गुजरात रहा है, तो माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि गुजरात से रिलेटेड क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं। फ्रेंड्स, गुजरात की कैपिटल गांधीनगर, गुजरात के वर्तमान चीफ मिनिस्टर विजय रूपाणी व गुजरात के वर्तमान गवर्नर आचार्य देवव्रत जी हैं। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स के साथ साथ आपको गुजरात से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में कौन सा देश कोरोना वायरस फ्री घोषित हुआ है? तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको बता दूं, हाल ही में कोरोना वायरस के चलते New Zealand corona virus free घोषित हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर है option number A. Friends, New Zealand हाल ही में कोरोना वायरस फ्री घोषित हुआ है, तो माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि न्यूजीलैंड से रिलेटेड क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं। फ्रेंड्स, ये है मैप में न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड की कैपिटल वेलिंगटन, न्यूजीलैंड की करेंसी न्यूजीलैंड डॉलर व न्यूजीलैंड के वर्तमान प्राइम मिनिस्टर जैसिंडा आर्डर्न जी हैं। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सेवन के साथ साथ आपको न्यूजीलैंड से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, plant health clinic का उद्घाटन किया है। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूं, हाल ही में मणिपुर राज्य सरकार ने प्लांट हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन किया है। तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर है option number A. Friends, प्लांट हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन मणिपुर राज्य सरकार ने किया है। तो माइंड में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि मणिपुर से रिलेटेड क्वेश्चन क्या क्या बन सकते हैं। फ्रेंड्स, ये है मैप में मणिपुर। मणिपुर की कैपिटल इंफाल, मणिपुर के वर्तमान chief minister N Biren Singh व मणिपुर के वर्तमान गवर्नर नजमा हेपतुल्ला जी है। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर एट के साथ साथ आपको मणिपुर से रिलेटेड इतनी जानकारी पता होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ वीडियो का डेली अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फ्रेंड्स, इसी के साथ जय हिंद।